नमस्कार दोस्तों, मैं हूं History ka Fan Suhas Jahagirdar. इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं चित्तौड़ की महारानी पद्मावती की एक बहुत ही दिलचस्प कहानी। इस कहानी ने कई सारे लेखक, कवि और फिल्म मेकर्स को इंस्पायर किया है। हालांकि रानी पद्मावती की कहानी का सही काल बता पाना बहुत ही मुश्किल है, लेकिन इतिहासकार मानते हैं कि यह काल ईस्वी सन 1300 के आसपास का है। रानी पद्मावती का नाम भारत के इतिहास में सबसे पहले उजागर होता है सन 1540 में। उस समय के एक सूफी संत मलिक मोहम्मद जायसी की लिखी हुई Padmavat नाम की किताब में रानी पद्मावती का जिक्र सबसे पहले पाया जाता है। ये पूरी किताब मतलब कविता के रूप में लिखी गई रानी पद्मावती की कहानी है। इसी किताब ने रानी पद्मावती की कहानी को ना ही सिर्फ अमर बनाया बल्कि भारत के गौरवशाली इतिहास में एक महत्वपूर्ण स्थान भी प्रदान किया। शायद कई सारे लोग नहीं जानते होंगे कि रानी पद्मावती का जन्म उस समय सिंघल द्वीप नाम से पहचाने जाने वाले राज्य में हुआ था। आज वही राज्य श्रीलंका के नाम से जाना जाता है। उनके पिता गंधर्व सेन सिंघल राज्य के राजा थे। रानी पद्मावती बेहद खूबसूरत होने के साथ-साथ युद्ध कला में भी निपुण थी। उनके पास एक तोता था जिसका नाम था हीरामन। इस तोते से रानी पद्मावती को बहुत लगाव था क्योंकि वह इंसानों से इंसानी भाषा में बात करता था। उसी समय राजपुताना में चित्तौड़ राज्य के राजा थे महाराज रतन सेन और उनकी पत्नी का नाम था नागमती। एक दिन हीरामन उड़कर महाराज रतन सेन के पास पहुंचा और उनके सामने रानी पद्मावती की खूबसूरती बयान की। उसी समय महाराज गंधर्व सेन ने अपनी बेटी के विवाह हेतु एक स्वयंवर रचा था। स्वयंवर का मानक था कि गंधर्व सेन ने नियुक्त किए हुए योद्धा को जो भी हराएगा रानी पद्मावती का ब्याह उसी से होगा। लेकिन कोई ये नहीं जानता था कि वो योद्धा खुद रानी पद्मावती ही थी। राणा रतन सेन भी इस स्वयंवर में शामिल हुए और उस योद्धा को हराकर स्वयंवर में जीत हासिल की। इस तरह राणा रतन सेन और रानी पद्मावती का विवाह संपन्न हुआ और वे दोनों चित्तौड़ में पधारे। इस मोड़ पर कहानी के तीसरे पात्र का प्रवेश होता है, Alaudin Khilji का। भारत के इतिहास का ये वो दौर था जब भारत की भूमि पर इस्लामी आक्रमणों का दौर शुरू हो चुका था। जलालुद्दीन खिलजी ने उत्तर भारत के काफ़ी बड़े हिस्से पर अपनी सल्तनत स्थापित कर दी थी। Alaudin Khilji इन्हीं के भतीजे भी थे और जमाई भी। अलाउद्दीन जितने क्रूर और निष्ठुर थे उतने ही महत्वाकांक्षी भी थे। अपने ही चाचा तथा ससुर जलालुद्दीन की हत्या करके वो खुद सुल्तान बन गए थे। इधर चित्तौड़ में राणा रतन सेन के दरबार में एक संगीतकार थे जिनका नाम था राघव चेतन। राणा रतन सेन उनकी प्रजा में तो लोकप्रिय थे ही, साथ ही साथ कलाकारों को भी बड़ी इज्जत करते थे। लेकिन ये जो राघव चेतन थे ये संगीत के साथ साथ काले जादू का भी प्रयोग करना जानते थे और उनकी ये बात किसी को पता नहीं थी। एक दिन खुद राणा रतन सेन के खिलाफ काले जादू का प्रयोग करते समय वो रंगे हाथ पकड़े गए। राणा रतन सेन ने तुरंत उन्हें सिर्फ दरबार से ही नहीं बल्कि राज्य से भी निष्कासित कर दिया। इस बात से खफा होकर और राणा रतन से बदला लेने हेतु चेतन राघव अलाउद्दीन खिलजी को जा मिले। अलाउद्दीन खिलजी के सामने जाकर उसने रानी पद्मावती की खूबसूरती को कुछ इस तरह पेश किया कि जिससे अलाउद्दीन खिलजी के मन में लालसा जाग उठे, और हुआ भी वैसे ही। रानी पद्मावती की सुंदरता के बारे में जानकर अलाउद्दीन खिलजी बेचैन हो उठे और तुरंत ही बहुत बड़ी सेना लेकर चित्तौड़ पहुंच गए। चित्तौड़ पहुंचकर उन्होंने राणा रतन सेन को संदेशा भेजा कि हम सिर्फ रानी पद्मावती को देखने के लिए यहाँ आए हैं, हमें एक बार उन्हें देखने दीजिए, फिर हम यहाँ से चले जाएंगे। राणा रतन सेन दुविधा में थे। रानी पद्मावती ने अलाउद्दीन खिलजी के सामने जाने से साफ इनकार कर दिया। अंत में ये तय हुआ कि आईने में रानी पद्मावती का रूप अलाउद्दीन खिलजी को दिखाया जाएगा और उसके बाद अलाउद्दीन खिलजी अपनी सेना को लेकर वापस लौट जाएगा। जैसे तय हुआ था वैसे ही एक आईने में रानी पद्मावती की प्रतिमा अलाउद्दीन खिलजी को दिखाई गई। लेकिन यह प्रतिमा देखने के बाद अलाउद्दीन खिलजी की जिज्ञासा शांत होने के बजाय अब रानी पद्मावती को पाने की महत्वाकांक्षा उनमें जाग गई और उसने तय कर दिया कि रानी पद्मावती को लिए बगैर वो यहाँ से नहीं जाएगा। मौका मिलते ही सबसे पहले उसने राणा रतन सेन को कैद कर दिया और चित्तौड़गढ़ में संदेशा भेजा कि अगर आपका राजा जीवित चाहिए तो रानी पद्मावती को हमारे हवाले कर दो। पूरा चित्तौड़ का दरबार चिंता में था। तभी राणा रतन के दो सरदार गोरा और बादल सामने आए और उन्होंने एक प्लान बनाया। उन्होंने अलाउद्दीन खिलजी को संदेशा भेजा कि दूसरे दिन सुबह रानी पद्मावती अलाउद्दीन खिलजी के खेमे में पहुंच जाएगी, लेकिन रानी पद्मावती को और कोई नहीं देख सकता, इसलिए उनके डेढ़ सौ पालकियों को सीधे अलाउद्दीन के खेमे तक जाने की इजाज़त दी जाए। अलाउद्दीन ने इजाज़त दे दी। दूसरे दिन सुबह होते ही चित्तौड़गढ़ से डेढ़ सौ पालकियाँ निकली और सीधे अलाउद्दीन के खेमे के सामने जाकर रुकी। उन पालकियों में से रानी पद्मावती नहीं बल्कि गोरा, बादल और उनके बहादुर सिपाही बाहर निकले और उन्होंने अलाउद्दीन के खेमे पर हमला बोल दिया। उस लड़ाई में गोरा शहीद हो गए, लेकिन बादल राणा रतन सेन को रिहा करके चित्तौड़ ले गए। इसके बाद अलाउद्दीन खिलजी आग बबूला हो गया और उसने तुरंत ही चित्तौड़गढ़ पर आक्रमण करने का आदेश उसकी सेना को दे दिया। लेकिन राजपूत सेना ने डटकर इस हमले का मुकाबला किया। अब अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़गढ़ को चारों तरफ से घेर लिया। ऐसी नाकाबंदी की कि ना तो कोई गढ़ से बाहर आ सकता था और ना कोई अंदर जा सकता था। धीरे धीरे किले के अंदर का दाना पानी खत्म होने लगा। लगभग आठ महीने तक ये नाकाबंदी जारी रही। जब किले के अंदर ना खाने के लिए कुछ बचा न पीने के लिए पानी, तब राणा रतन सेन ने निर्णय दिया कि अब किले के दरवाजे खोलकर शत्रु से सीधा मुकाबला करने के अलावा और कोई चारा नहीं है। लेकिन हर कोई जानता था कि कई दिनों की भूखी प्यासी सेना, और वो भी संख्या में बहुत कम, Alaudin Khilji की सेना से ज़्यादा देर तक मुकाबला नहीं कर पाएगी। लेकिन शत्रु के सामने घुटने टेकने से आखिरी सांस तक लड़ना उन्होंने बेहतर समझा और सारे मर्द किले के बाहर निकल पड़े। अब किले के अंदर थी रानी पद्मावती और लगभग सोलह हज़ार अन्य महिलाएं। रानी पद्मावती के साथ सबको पता था कि कुछ ही समय में Alaudin Khilji किले पर कब्जा करेगा। अब रानी पद्मावती को निर्णय लेना था। रानी पद्मावती ने सब महिलाओं के साथ मिलकर फैसला किया कि जिस आन बान और शान के लिए हमारे राजा और हमारी सेना लड़ने गई है, उसी आन बान और शान के हेतु हम भी JOHAR कर देंगे। JOHAR का मतलब होता है अपने आप को अग्नि को समर्पित करना। शत्रु के हाथ लगकर मानहानि से भरा जीवन बिताने से बेहतर है इज्जत की मौत। सबने मिलकर किले के अंदर एक कुंड बनाया। अग्नि की ज्वाला भड़कने लगी और उस कुंड में भगवान की प्रार्थना करते हुए रानी पद्मावती के साथ सोलह हजार महिलाओं ने JOHAR कर दिया। Alaudin Khilji ने किला तो जीत लिया, लेकिन जो जीतने की मंशा मन में लेकर आया था वो तो जीत नहीं पाया। खाली हाथ ही उसे वापस जाना पड़ा। रानी पद्मावती की यह कहानी गौरवशाली भारत की वो दास्तान है जो सदियों तक जिंदा रहेगी।